प्लास्टिक की बोतलों की दीवार जो आप देख रही हैं उससे जमशेदपुर की कदमास्थित टाटा वर्कस यूनियन हाई स्कूल के छात्रों ने बनाया है बनाने में करीब धाई हजार खाली और बेकार बोतलों को इस्तेमाल किया गया है इनमें करीब 1700 बोतलों से दीवार बनाई गई है 800 बोतलों से साइन्स पार्क इसमें human body को समझाया गया है यही नहीं पार्क में अंटरी करते समें एक symbolic आदर्श विद्वार्थी का statue भी बनाया गया है उसे school के dress पहना कर gate पर रखा गया है मतलब यहां सब कुछ बोतल से बना है पिछले साल COVID के बाद जब विद्वार्थी खुला तो विद्वार्थी में गंदगिया थी और उसमें जो सबसे प्रमुक गंदगी थी वह थी plastic bottles की क्योंकि बाहर से लोग आते थे यहां उपयोग कर फेक कर जाते थे जब उन्हें हमने जमा किया तो काफी मात्रा में बॉटल जमा हुआ लेकिन फिर भी हमने सोचा कि आकर इस बॉटल का उपयोग कैसे किया जाए हमने मिलकर यह निर्ने लिया कि क्यों ना इससे एक बेरिकेटिंग की जाए इस स्कूल में और उसमें बागवानी किया जाए तो पिछले साल इस साल मार्च से लगभग हमने यह बॉटल इखटा करना शुरू किया और इसमें इनर विल क्लब ने भी हमारी मदद की और लगभग धाई हजार बॉटल का उप्योग हम इस पार्क में अभी तक कर चुके हैं इससे बॉंडरी भी बनाया जिसे की बागवानी की जाए तो वह सुरक्षी तरह सके और साथी साथ एक काफी इनोवेटिव सोच हमने यहां डेवलप किया है आम तोर पर इस तरह के काम में दो से धाई लाख रुपे खर्च होते हैं लेकिन स्थानी स्वेम सेवी संस्थाओं के सहयोग से बच्चों ने करीब साथ महीने में पार्क को बना दिया इसे तयार करने में नौवी और दस्वी के चात्रों और चात्राओं ने मदद की पहला मार्च में लॉकडाउन हो गया था उसके बास से जब हमारा कोविट के बाद स्कूल खुला तो हमने सब मिलकर बॉड्र का उप्योग करके यह बॉड्री बनाया है और बॉड्री में नसर्फ हमने सिर्फ बॉड्री दिया है बल्कि यहां बहुत सारे पाशें तंत्र, स्वसें तंतर उप्योग के बॉड्री बहुत हमारे विड्री मिलकर बनाया है कोरोना काल के लॉकडाउन के लंबे अंतराल के बार जब स्कूल को खोला गया तो परिसर में सैकडो यूजड प्लास्टिक बॉटल्स पड़े थे आम तोर पर लोग इसे डंप करने का सोचते हैं मगर शिक्षी का शिप्रा मिश्रा ने बच्चों के सायोग से खूबसूरत लुग दे दिया बेस्ट फ्रॉम वेस्ट की कॉंसेप्ट पर इस साइंस पार्क को बनाया गया है NBT Online के लिए जम्शीत पूर से रवी जहा की रपॉर्ट